नमस्कार दोस्तों मैं हूं मनुजराय आज हम बात करेंगे आमला के फाइदे के बारे में गर्मियों में आमला का सेवन देता है करामाती लाग जानिए इसके 10 फाइदे 10 Health Benefit of Consuming आमला in Summer इंडियन गुजवेरी जिसे आमला के रूप में सामान रूप से जाना जाता है पोशक्तत्तों का खजाना है और खासकर गर्मियों की मौसम में सेवन करने पर कई स्वास्त लाग प्रदान करता है आमला रिच्ट सोर्ष आप बिटामिन सी आमला बिटामिन सी का एक अमूली सो होता है या पोशक्तत्त रोग प्रती रक्षा प्रणाली को मजबूत करने में मदद करता है संक्रमाणों के खिलाब सरी की रक्षा को मजबूत करता है और वीमाजियों से तेजी से ठीक होने में सहायक होता है यह सकती साली एंटियोक्सिडेंट्स भी होता है जो सेलों को फ केरोटिनॉइट्स की अधिक मात्रा होती है जो अच्छी द्रष्टी बनाय रखने और उम्र से संबंदित मैक्यूलर डिजेनरेशन और मोतियावन से बचाव के लिए आवश्चक होता है नियमत रूप से आमला का सेवन करने से आखों की सिहत में सुधार हो सकता है और आखों की ऑक्सिडेटिव खानी से बचाया जा सकता है आमला फोर बेट लोस आमला में उच्छ फाइबर की मात्रा संत्रप्ती को बढ़ाती है और भूग को कम करती है जिससे यह बजन घटाने वाले आहार में एक उत्रेश्टी योगदान होता है यह मेटाबोलेज में को भी बढ़ाता है जिससे सरीर को केलोरिक को अधिक प्रभावी धन से जलाने में मदद मिलती है जिससे वजन प्रवन्दन में सहायता मिलती है आमला इंप्रूब आमला प्रमोट्स हेयर ग्रूथ आमला अपने बाल मजबूत करने की गुणवक्ता के लिए जाना जाता है यह सिर को पोशन प्रदान करता है रूसी को रोकता है और बाल के रूम सुद्रों को उत्तेजित करता है जिससे बालों का स्वास्त और मजबूत बिगास होता है आमला तेल या आमला आधारत बाल मास्क भी बाल की बनावट को सुझाने में मदद कर सकते हैं और पहले से सफिग होने को रोक सकते हैं आमला रिड्यूज कोलिस्ट्रोल लेवल्स आमला में फाइबर और एंटी ऑक्सिजेंट्स होते हैं जो रक्त में LDL याने बुरा कोलिस्ट्रोल के इस तरको कम करते हैं और HDL याने अच्छा कोलिस्ट्रोल के इस तरको बढ़ाते हैं यह धमनियों में प्लाक जमाओ को रोक कर हरदाय रोक और स्ट्रोक के जोखिम को कम करता है आमला में polyphenols और flavonoids जैसे योगिक होते हैं जो रक्त चीनी के इस तरको नीयंत्रत करने में मदद करते हैं यह धमित आमला का सिवन करने से मदुम्ह को नीयंत्रत करने में मदद मिल सकती है क्योंकि यह इंसूरिन की संवेजन सीलता को बहतर बनाता है और भोजन के बाद रक्त चीनी की उच्चिता को कम करता है इन्हेंस स्किन हेल्थ आमला के एंटी ऑक्सिडेंट गोण त्वचा को UV विकिरन और पर्यावरनी प्रदूसकों के कारण होने वाले छती से बचाते हैं आमला का नियम सेवन कोलेजन उत्पादन को बढ़ावा देता है जो त्वचा को मजबूत और जबान बनाये रखता है जुर्यां और छोटे रेखाओं की दिखाई दिने वाली संध्या को कम करता है आमला फोर इंप्रूब डाइजेशन आमला में अधिक मात्रा में फाइवर होता है जो पाचन को सुधारता है और कबज को रोगता है फाइवर की बिसाय में भी बोलते हुए बोलने पर यह आपको नियमित मलत्याग की सहायता करता है और एक स्वस्त गटिया माइक्रोबायों को पड़ावा दीता है पाचन संबंदी बिकारों जैसे कि गेस्ट्राइटिस और पाचन दुरबलता का जोखिम कम करता है आमला बूर्ट्स लिवर फंक्शन आमला लिवर के स्वास्त के लिए फाइविमंद होता है क्योंकि यह सरी से बिसाक्ता को बाहर निकालने में मदद करता है और बिस निकालने में सहायक एंजाइम की उत्पादक्ता को बढ़ाता है नियमत रूप से आमला का सेवन करने से लिवर को शराब, प्रदूशक और अन्यहानिकारक पदार्तों से होने वाले नुकसान से बचाया जा सकता है तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों